हलो एबरेवन, वेलकम टू लक्षिक के पीसी, फ्रेंस यह वाला क्वेशन डिस्कस कर लेते हैं, यह वाला क्वेशन भी यूके पीसी के एक्जाम में पूछा गया है, तो हामें यह बताना है कि यह जो नंबर से हैं, इन में से सबसे बड़ा नंबर कौन सा होगा, तो सबसे देखते हैं कि इन नंबर्स को कैसे दूसे रूप में लिखा जा सकता है, छोटा करके लिखा जा सकता है, तो मैं बता देता हूँ, 2 to the power 3 to the power 4 को हम डारेक 2 to the power 12 लिख सकते हैं, क्योंकि power जो है, multiply हो जाएंगी, 3 into 4 तो 12 हो जाएगा, ऐसा ही 2 to the power 4 into 3 को 2 to the power 12 लिखा जा सकत है, 3 to the power 4, 2 to the power 2 को 3 to the power 8 लिख सकते हैं, 4 to the power 2, 2 to the power 3 को 2 to the power 4 की power 3, जो भी, जो की हो जाएगा, 2 to the power 12, और 4 to the power 3 की power 2 को लिख सकते हैं, 2 to the power 12, तो हम देख सकते हैं, क्या पर जो पहला है, दूसरा नंबर है, और लास्के जो दो नंबर है, यानि 2 to the power 12 दोनों, यानि 4 के चार एक ही नंबर है अब हमारे पास बच्चे जो तीसरा और चौता नंबर है थी टूर दी पावर एट और तो हमें सिर्फ पोषर यह पता करना है कि तो दी पावर ट्वैज और ठीके पावर 8 में से कौन सा बढ़ा है तो 2 पावर 12 को हम क्योंकि बड़ी multiplication हो जाएगी तो 2 पावर 6 और 2 पावर 6 में से तोड़ देंगे तो 64 गुणा 64 हो जाएगा फिर 3 to the power 8 क्योंकि 3 के 8 factor करने होंगे तो 2 में तोड़ देते हैं 3 to the power 4 3 to the power 4 तो 81 into 81 हो जाएगा तो हम आसानी से देख सकते हैं यानि 81 और 81 यह सबसे बड़ा नंबर होगा तो देख सकते हैं 3 to the power 8 जो option है वो right answer होगा तो यहाँ पे जो c वाले option में लिखावा है 3 to the power 4 की power 2 यानि c will be the right answer